मैं डोक्टर राशीस योगनसम नेचुरोपेथी होस्पिटल पलसाना मैतागवास पलसाना नेचुरोपेथी में लोग वैलनेस पे ज्यादा फोकस करते हैं हेल्थ केर कम ही हो बाता है लेकिन जैसा कि आपको पता है गाउं में सबको रिजर्ट सी है प्रोब्लम जो होती है व वह दर्द ठीक हो न अची हो उनको उसे मतलब नहीं कि क्या कर रहे हो जनरली वह दवायां खा पी क्या थे नेचुरोपेथी थे होस्पिटल से इवन फीजय थेरेपी भी वह करवा क्याते हैं ऐसे ही एक पेसेंट है हमारे साथ सुनिता जी इनका नाम है बर्सिंग प्राग मतलब आप कुछ से चल नहीं पा रहे थे पहले थे पकड़ के विठे हैं शाइल आप बता रहे थे कि गिर भी गए थे वहां ट्रीटमेंट के टाइम पर की उठानी गयता है आप पैर वाली मसीन लगा थे मैं एकदम से गिर गई क्यूंकि मेरे पेर में बहुत जया दर्द तो आज आपको पता ही यहां ट्रीटमेंट जो भी दिया है पड़ने उसमें कोई दवाई नहीं दिया है और आज नहीं स्वादीन है तो आप की सिदी क्या है भी आज क्या लगता है मेरे वह ऐसे लगता है कि मेरा दर्द बहुत बहुत कम हो गया है इसलिए मैं 5 या 10 तिन स साथ दिन से दस दिन से आभी ने के लिची है अब ही कितना क्या घठे है और चलने फिरने में क्या है काम एक बजन और एकने होट नहीं करते हैं नहीं जो पहले दिन दिकत्त प्रोब्लम भी थी और वो भी एवन काफियत तक सोल है इनको एंजाइटी रहती थी एंजाइटी इस वज़े से रहती थी कि रेगुलर कुछ दवायां खापी कि इन्होंने अपना मामला डिस्टरब कर रखा रहा तो यहां नेचुरुपेति के इलाजस इनोंने 19 दिन में ठी किया है अच्छा लोग बहुत से लोग परिशान रहते हैं इन चीजों से दर्ग से कमर के दर्ग से उन लोगों को आप क्या करना चाओगे हमारे इस ट्रीट्मेंट के बारे में ऐसे बनूंगा कि बैन मेरी बात पर विश्वास करो तुम दो या चार या छे दिन उसका ट्र नुकसान है घर बेटे तो फाइदा नुकसान का कोहीं पता नहीं से बहुत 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 धन्यवाद यह बोल रहे हैं समझा रहे हैं आपको कि आप नेचुरोपेटी ट्रीट्मेंट लेके तो देखो तब पता चलेगा ऐसे लोगों की बातों में नहीं आके अपने नुलेगा थैंक यू सो मुँच